हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल आस्ता की दसोही में आर मैं आपको मुर्गे के पंजे साप करने और उसको बनाने की आसान बिती बताऊंगी तो वीडियो पूरा देखिए अगर आप मेरे चैनल पर नहें हैं तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब करें चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं इसके लिए मैंने लिया है एक किलो मुर्गे के पंजे जिसको मैंने बाजार से लाकर अच्छे से दोकर साप कर दिया है अब हम इसकी चमडी को साप करेंगे इसके लिए हम सबसे पहले गयस को जलाएंगी और पिल्कुन देमी आज में इसे पिल्कुन हरकाचा भूनेंगे पंजो को मैंने हरकी आज में भून लिया है अब हम इसे गरम-गरम ही छुड़ाएंगे ठंडा होने पर यह नहीं छुटेगा पंजो हमारे अच्छे साफ हो चुके हैं इसी तरह हम सारे पंजो को देमी आज में भून कर सारे पंजो को साफ कर लेंगे सारे पंजो को मैंने भून कर इसकी चम्री को साफ कर दिया है अब हम इसके नापों को काट कर साफ करेंगे सारे नाखुनों को मैंने काट कर चाप कर लिया अब हम इसमें थोड़ा सा कट लगाएंगे सारे पीचेश में मैंने कट लगा दियें अब हम उसे एक पार पानी से अच्छी तरह से जोल लेंके पानी से तोका मैंने अच्छी से साफ कर लिया है अब इसे बनाना सुरू करेंगे इसके लिए मैंने लिये कड़ाई कड़ाई में डालेंगे सर्सों का तेल तेल हमारा अच्छी से गर्म हो चुका है अब हम इसमे मुर्टी की पंजे को डालेंगे मुर्टी के डालेंगे अबने थेपाद आव लूह अबने की साफ कर अबने की समादत्र तामातव रनीती बाति सिर्णादी क्यों नुटरा कि अधी तुक्त कि अध्यान करें नमा नब चल करें रजय प्रकाच रूप के चाल में तक पागेंगे चाल के पाजम छों के के अब गज़का हुदा करें इसके डेसों तामाटर हमारे अच्छे से जल पुके हैं अब हम उसके छिल्कों को निकाल लेंगे सारी तामाटर के छिल्कों को मैंने निकाल लिया हैं अब हम उसे कल्चुवी मदा से तामाटर को अच्छे से मिलाएंगे दें इसी में हम डालेंगे लाथो नात्रक का पेश्टें के घर जात्रकशत्णिक लिदकर लिए आए।र्छिक अग्धियोगे हैं अच्छाभ्ग्स को शीच खाने भीét की तामाटर के से लिच्ष्टे गच्छे को और लावरे नियाabbर प्रक्तिक्ने से लिजसिए छिए्ए. तीम conducting proc compound कित और सूखे मसाले करेंगीं दमीशी पाऊजेन ,Butter, दमीशी फायज pass history, पड़ा ऑ घरम उखाला , बड़ा सब्दहाराय पाऊजने . कादी जीजो को डाँ कर अचीजी मीला इना अच्छे जाने को बाद सिमय पूला सा पानी दाने घाटी मासा ने और अच्छे शेया पाकेम पानी दांका डिप्टे धास का तो मिनत पकाईंगी जो चुका है अगां धास का नदांका तो चलाईंगी मुर्य के पंजिया हमारे अच्छे से पक तुके हैं अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी की कसुरी में इसमें और हरा धन्या अब हम जैसे प्लेम को बंद करते हैं और इसे प्लेट में निकाल देंगी तो फ्रेंड्स आपको मेरी मुर्गे की पंजिय की रेस्पी कैसी लगी एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा अगर पसंद आई हो तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में जरूर सेयर की जिएगा वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं ऐसी ही नहीं मज़ेदार रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई